हेलो nursing स्टूडेंट, तो कैसी चल रही है आप लोगों की Cpnet 2020 computer based test की एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी? I hope अच्छी चल रही होगी। तो आज हम आपको 25 क्वेश्चंस, जो कि आज हम आपको मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो कि काफ़ी एग्जाम में पूछे गए हैं, तो आज का ये टॉपिक आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। physics का भी हम आपको 25 क्वेश्चंस कंप्लीट करवा चुके और chemistry का भी हम आपको 25 क्वेश्चंस करवा चुके। तो आज का हमारा टॉपिक है बायो। बायो आज हम आपको 25 क्वेश्चंस कंप्लीट करवा दें, जो कि आपको CBT test 2020 entrance exam में आपको काफ़ी हेल्प होगी, जो कि Cpnet 2020 Exam में। तो आज का वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो वीडियो एंड तक देखते रहिए। तो my name is Kishan kumar और आप देख रहे हैं Krishna Etawah YouTube channel. इस चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हो, चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ रेड आइकन को दबाकर चैनल को subscribe कर दीजिए और साथ ही वेल icon को दबा दीजिए, जिससे कि आने वाली लेटेस्ट नोटिफिकेशन या लेटेस्ट न्यूज आप तक सबसे पहले पहुंचेगी Cpnet 2020 के बारे में, एंट्रेंस एग्जाम के बारे में। तो आज का वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो हाँ, अगर आप लोगों को upums यानी saifai campus की वीडियो और ब्लॉगिंग देखनी है कि कैसा हॉस्टल होता है, स्कूल कैसे होते हैं, जो कि saifai में कॉलेज कैसा है, इस बारे में जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे रखी है, वो वीडियो आप लोग देख सकते हैं इस वीडियो के बाद, और उस वीडियो आप लोग देख सकते हैं, उसमें काफ़ी आपको जानकारी मिलेगी कि saifai campus कैसा है। ब्लॉगिंग का यूट्यूब चैनल है, उस पर वीडियो आप लोग भी देख सकते हैं और उसे भी ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें। तो आज का टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं। तो आज हम आपको पता है 25 क्वेश्चंस कंप्लीट करवाएंगे बायोलॉजी के। तो आप लोगों को बता दें कि बायोलॉजी में दो सब्जेक्ट होते हैं, बॉटनी और जूलॉजी और बायोलॉजी। तो आज हम आपको बॉटनी की तरफ चलते हैं, क्योंकि ज़्यादातर ज़्यादातर saifai paramedical exam में तो बॉटनी से काफ़ी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। यानी आप समथिंग समझ लीजिए 10 से 15 क्वेश्चन आपको बॉटनी से पूछे जाएंगे और फिर जो बाकी क्वेश्चंस होंगे वो जूलॉजी से पूछे जाएंगे और एक दो क्वेश्चंस जो कि नॉर्मल बायोलॉजी या फिर एथिकल थ्योरी इससे पूछे जाते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा ना बकवास करते हुए। तो सबसे पहला क्वेश्चन है photo respiration is also known as, मतलब प्रकाश श्वसन निम्न में से निम्न में किस नाम से भी जाना जाता है। मेरे का मतलब क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि प्रकाश श्वसन निम्न में से और किस नाम से भी जाना जाता है। यहाँ फर्स्ट ऑप्शन दे रहा है सी थ्री चक्र और सेकंड ऑप्शन है यानी बी ऑप्शन है सी थ्री फोर वो सॉरी सी फोर चक्र, या फिर सी ऑप्शन है सी टू चक्र, या फिर सी ए एम चक्र।
तो आप लोगों को सामने इस प्रकार के ऑप्शंस मिलेंगे कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट पर। तो आपको क्वेश्चन इसका राइट ऑप्शन क्या होगा, तो इसका राइट ऑप्शन होगा वो होगा थर्ड क्वेश्चन एकदम सही हो जाएगा। Third question is the right answer. तो सी टू चक्र, तो इसका राइट ऑप्शन होगा सी टू चक्र के नाम से भी जाना जाता है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ। सेकंड में पूछ रहा है कि हम्म, सेकंड में पूछ रहा है कि निम्न में से कौन सा उभयलिंगी फूल है, उभयलिंगी फूल है जो अपने जीवन काल में कभी नहीं खुलता। A वेसी, a bisexual flowers which never, which nevers open its, its life span of called. मतलब जीवन में अपने कभी जीवन काल मतलब अपनी पूरी लाइफ सर्कल में कभी नहीं खुलता। फर्स्ट ऑप्शन इसमें देख रहा दे रहे हैं क्लिस्टोगेमस या फिर हेटेरोगेमस, डाई, डाई गो, डाइकोगेमस या फिर होमोगेमस। तो इस प्रकार के फूल हो, इस प्रकार के जो फूल होते हैं मतलब वृक्ष होते हैं, तो इसमें से राइट ऑप्शन क्या होगा, वो होगा क्लिस, मतलब क्लिस्टोगेमस, क्लिट, क्लिस्टोगेमस। इस अटक पट्टा का सवाल है ना ये, मतलब इस प्रकार आप लोग बिल्कुल कंफ्यूज मत होना। इसका राइट ऑप्शन है, क्लिट, क्लिस गोटे, क्लिस्टोमिस। तो इसका राइट ऑप्शन होगा फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल राइट होगा। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। थर्ड में पूछ रहा है लाइसोसोम आर रिच इन, मतलब लाइसोसोम में कौन सा एंजाइम प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। लाइसोसोम में कौन सा प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, तो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर दे रहा है डिहाइड्रोजिनेस या फिर ट्रांसफरेजस या फिर हाइड्रोजेस, हाइड्रोलेजस या फिर काइनेजस। तो इसका राइट ऑप्शन होगा वो होगा थर्ड ऑप्शन, जो कि यहाँ पर आप लोग भी देख सकते हैं। यहाँ पर थर्ड ऑप्शन मतलब हाइड्रोलेसिस, हाइड्रोलेसिस। तो इसका राइट ऑप्शन होगा वो होगा थर्ड ऑप्शन। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर्थ में पूछ रहा है दाब विभव, दाब विभव तथा विलय विभव के योग को क्या कहते हैं। The combinations of pressures, potentials and solute potential is known as. First option जल विभव, वाष्पोत्सर्जन विभव, फिल्ट विभव या फिर परासरण विभव। तो इस मतलब दाब विभव और विलय विभव में के योग को क्या कहते हैं, तो दाब विलय, दाब विभव और विलय विभव के योग को जल विभव कहते हैं, वाटर पोटेंशियल। तो इसका राइट ऑप्शन है फर्स्ट ऑप्शन। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ। क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ चलते हैं।
वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, प्लीज़ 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 दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। चलते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच की तरफ। Most plant, most plant absorb nutrition nitrogen nitrogen in the form is, मतलब अधिकांश पौधे, अधिकांश पौधे नाइट्रोजन को किस रूप में अवशोषण करते हैं? अधिकांश पौधे होते हैं वो किस रूप में अवशोषित करते हैं? अधिकांश कार्बनिक नाइट्रोजन में, अमोनियाकल नाइट्रोजन में, या फिर आणविक नाइट्रोजन में, या फिर नाइट्रेटस में। तो इसका राइट ऑप्शन होगा अधिकांश पौधे नाइट्रोजन को हमेशा नाइट्रेटस के रूप में अवशोषित करते हैं, तो राइट ऑप्शन डी होगा। अब चलते हैं question number important, very very important है। कॉयर is obtained from, नारियल का रेशा प्राप्त होता है, नारियल का रेशा प्राप्त किससे होता है? नारियल में चार पांच प्रकार के उस पर पाए जाते हैं। इसमें फर्स्ट ऑप्शन इसमें दे रहा है एंडोकार्प से, या फिर एपिकार्प से, एंडोस्पर्म से, या फिर मीजोकार्प से। तो इसका राइट ऑप्शन होगा नारियल का रेशा प्राप्त होता है वो हमेशा होता है मोजीकार्प से, मोजीकार्प यानी मेसोकार्प। तो इसका राइट ऑप्शन होगा वो होगा डी ऑप्शन, बिल्कुल सही हो जाएगा। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सात की तरफ। क्वेश्चन नंबर सात में पूछ रहा है कि श्वसन मूल निम्न जंगल में पाई जाती है। श्वसन मूल मतलब श्वसन जल मूल को यहाँ पर, यहाँ पर ऑप्शन दे रहा है श्वसन मूल निम्न जंगल में पाई जाती है। यहाँ तो इसका राइट फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर दे रहा है शांतिवन, नंदनवन, या फिर वृंदावन, या फिर सुंदरवन। तो आप लोग कंफ्यूज बिल्कुल मत होना। जो श्वसन मूल निम्न जंगल में पाई जाती है, कौन से जंगल में पाई जाती है? शांतिवन में पाई जाती है, नंदनवन में पाई जाती है, वृंदावन में पाई जाती है, या फिर सुंदरवन में पाई जाती है। जो श्वसन मूल होती है ना, तो वो सुंदरवन में पाई जाती है, मतलब Sundarban forest. Right option D होगा। क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ में graphic, graphic representations of karyotypes is known as. Karyotype का ग्राफ के रूप को में चित्र, चित्रण कहलाता है। मतलब कैरियोटाइप होता है, कैरियोटाइप का ग्राफ, कैरियोटाइप का ग्राफ के रूप में चित्रण कहलाता है। फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर दे रहा है ईडियोग्राम, होलोग्राम, पॉलीग्राम या फिर ईडियोटाइप। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा ईडियोग्राम, मतलब ईडियोग्राम। जो ईडियोग्राम होता है इस प्रकार का आप लोगों को समझ नहीं पाओगे, आपको स्ट्रक्चर यहाँ पर दिखा देते, बट हमारे पास अभी पूरा सिस्टम नहीं है, कुछ दिनों में तैयार हो जाएगा। तो आपको जो क्वेश्चंस हम आपको पढ़ाएंगे वो आपको इस प्रकार फिगर में दिखेगा, जो कि आने वाले समय में। ओके, तो अभी एडजस्ट कीजिए आप लोग।
अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर नौ, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। A universal the universal hydrogen acceptor acceptor in a electron transport system is, निम्न में से इलेक्ट्रॉन परिवहन प्रणाली में सार्वभौमिक हाइड्रोजन स्वीकर्ता है, स्वीकर्ता है मतलब सबसे ज़्यादा हाइड्रोजन स्वीकार कौन करता है? एटीपी डर करता है या फिर एनएडी करता है, यूडीपी करता है या फिर एफएमएन करता है। तो हाँ, तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा एनएडी, यानी सेकंड ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा। इस प्रकार के आपको क्वेश्चंस लगाने हैं। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। N a ecosystem ecosystem flow the energy is, पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का प्रवाहन होता है। पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का ऊर्ज पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का प्रवाहन होता है बहु दिशात्मक में होता है, द्वि दिशात्मक में होता है, या फिर घूर्णी में होता है, या फिर एका एका दिशात्मक में होता है। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा है, जो स्वतंत्र जो पारिस्थितिक तंत्र होता है, तो पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्रवाहन एक दिशात्मक में होता है। एक दिशात्मक मतलब एक ही दिशा में ऊर्जा का परिवर्तन होता है। राइट ऑप्शन डी होगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ। Plant which flower only once are called, सिर्फ एक बार पुष्पकिंत होने वाले होने वाले पौधे को क्या कहते हैं? मतलब सिर्फ एक बार पुष्प मतलब पुष्प फूल को देते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? मोनोकार्पिक कहते हैं या फिर पेरिकार्पिक कहते हैं या फिर पॉलीकार्पिक या फिर क्लिस्ट्रो क्लिस्टोकार्पिस। तो जो सिर्फ एक बार पुष्पीकृत होते हैं तो उन फल को मोनोकार्पिस कहते हैं। हमेशा ध्यान रखिए मोनोकार्पिस। राइट ऑप्शन होगा इलेवन का फर्स्ट ऑप्शन। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की तरफ। ये आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिए, इस प्रकार क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा, मुझे पता है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में। Growth is identifying identi indefinite is, मतलब वृद्धि अनिश्चित है, अनिश्चित है, वृद्धि अनिश्चित मतलब वृद्धि वृद्धि कोई निश्चित नहीं है, निश्चित कितनी नहीं है। तो इसमें फर्स्ट ऑप्शन दे रहा है मोनेरा जगत में, मोनेरा जगत में होता है, या फिर प्रोटिस्टा में, या फिर एनिमेलिया में, या फिर प्लांटी में। मतलब वृद्धि वृद्धि growth is indefinite is, right option D plant में वृद्धि अनिश्चित मतलब अनिश्चित है, वृद्धि अनिश्चित है, कोई निश्चित नहीं है, तो वो किसमें है? प्लांट मतलब पौधों में, प्लांटी में पौधे।
राइट ऑप्शन डी था उसका। अब चलते हैं थर्टीन की तरफ। थर्टीन में पूछ रहा है seed dormancy is caused by accumulations of, बीज की, बीज की सुसुप्त अवस्था निम्न में इकट्ठा होने से होती है, निम्न में इकट्ठा होने से होती है, साइटोकाइनिन में या फिर एब्सिसिक एसिड में या फिर सी ऑप्शन यहाँ पर दे रखा है ऑक्सिन में या फिर डी ऑप्शन जिवेरिल, जिवेरिल, जिब्रेलिन में। तो इसका राइट ऑप्शन होगा वो होगा बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, अब्सिसिक एसिड में, अब्सिसिक एसिड में राइट ऑप्शन। मतलब बीज की, बीज की सुसुप्त अवस्था निम्न में से इकट्ठा होने से होती है, वो होती है एब्सिसिक एसिड से। Question number fourteen, root, root initiations of promoted by, मूल, मूल प्रारंभक के बढ़ने से, बढ़ाने में सहायक होता है, मूल प्रारंभन, प्रारंभन के बढ़ाने में सहायक होता है, ऑक्सिन होता है, जिवेरिल, जिब्रेलिन, एब्सिसिक एसिड या फिर काइनेटिक। तो मूल प्रारंभन है, मूल प्रारंभन के बढ़ाने में सहायक होता है, तो वो कौन होता है? वो होता है हमेशा ऑक्सिन, ऑक्सिन होता है। राइट ऑप्शन है फर्स्ट, राइट ऑप्शन है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की तरफ। फिफ्टीन में पूछ रहा है कि सोमेटोफाइट, सोमोफाइटस निम्न में पाए जाते हैं। सोमेटोफाइटस ग्रोथ ऑन स्टोन में, यानी पत्थर पर, पत्थरों पर, नम, नमकीन भूमि पर, रेतों में या फिर दलदल में। सोमेटोफाइटस, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, राइट, ये इम्पोर्टेंट है क्वेश्चन। जो सोमेटो पाए जाते हैं, सोमेटो, सोमेटो निम्न कहाँ पाए जाते हैं? वो पाए जाते हैं रेतों में, यानी रेगिस्तान में पाए जाते हैं। राइट ऑप्शन था। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की तरफ। सिक्सटीन में पूछ रहा है कि Casparian strips are कैस्ट्रिप, Casparian strip are characteristic of, मतलब कैस्प्रियन की, कैस्प्रियन की पट्टी निम्न में से किससे संबंधित है? पेरिसाइकिल से, एंडोडर्मिस से या फिर केबीएम, केबीएम से या फिर जाइलम से। तो इसका राइट ऑप्शन होगा वो होगा एंडोडर्मिस। मतलब कैस्प्रियन, कैस्प्रियन की पट्टी, कैस्प्रियन की पट्टी एंडोडर्मिस से संबंधित है, एंडोडर्मिस से राइट ऑप्शन है। मतलब आप एंडोडर्मिस वो नहीं है जो त्वचा की लेयर होती है ना, एपिडर्मिस, डर्मिस, वो एंडोडर्मिस।
ये दूसरी मतलब इस प्रकार की पट्टी होती है, मतलब पट्टी कैस्परिन में जैसी जैसी त्वचा की नहीं होती है, त्वचा की डर्मिस एपिडर्मिस इस प्रकार का। अब 17 की तरफ चलते हैं। 17 में क्वेश्चन पूछ रहा है कि which of the following of archaea, निम्नलिखित में से अर्किया कौन सा अर्किया है? एलोबैक्टीरियम, साल्मोनेला, स्यूडोमोनास या फिर क्लोरोस्ट्रीडियम। तो अर्किया कौन सा अर्किया है? तो वो राइट ऑप्शन होगा, वो होगा फर्स्ट ऑप्शन राइट होगा, Halobacterium. Halobacterium right option first होगा, हेलोबैक्टीरियम। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 18 की तरफ। Which of the following, which one of the following is rooting hormones, निम्नलिखित में से कौन सा एक जड़ जड़ोत्पादक हार्मोन्स है? Salicylic acid, N A A, A B A या फिर जी ए थ्री। तो राइट ऑप्शन है वो होगा एन ए ए, याद रखिए हमेशा। Right option second option right होगा। मतलब इस प्रकार के ऑप्शन आ सकता है कि N N N A A hormones का कार्य क्या है, एन ए ए हार्मोन्स का कार्य क्या है, तो और इस प्रकार का क्वेश्चंस भी बदल सकते हैं, तो आप लोगों को बिल्कुल कंफ्यूजिंग नहीं होना है। तो जड़ों का उत्पादन हार्मोन्स कौन सा है? N A A, right option second है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 19 की तरफ। 19 में पूछ रहा है कि कियाजमोटा, chiasmata are formed during, chiasmata का निर्माण किस अवस्था में होता है? युग्मपट में, स्थूलपट में, द्विपट में या फिर तनुपट में। तो इसका राइट ऑप्शन होगा वो द्विपट में। क्यों? कियाजमोटा, कियाजमोटा का निर्माण, कियाजमोटा का नाम द्विपट अवस्था में होता है, द्विपट, राइट ऑप्शन थर्ड है। सब नोट करते रहना आप लोग, नोट, नोट पेन, पेन और नोट, नोटबुक में नोट करते रहना, क्योंकि ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। अब किसी भी एग्जाम में उठा के देख लीजिए, नर्सिंग, फार्मेसी या फिर पैरामेडिकल, किसी भी एग्जाम में 100% आते हैं question. Question number 20, vivipary, vivipary is a characteristics of, मतलब सजीव प्रजनता विशेषता है, सजीव प्रजनता विशेषता है परजीवी की, मीजोफाइटा, मीजोफाइटी या फिर हेलोफाइट या फिर हाइड्रोफाइट, हाइड्रोफाइट की। तो इसका राइट ऑप्शन है वो है हेलोफाइट, मतलब सजीव प्रथा का एक विशेषता है वो है हेलोफाइट, राइट ऑप्शन थर्ड होगा। 21 क्वेश्चन की तरफ, ग्रेना पाए जाते हैं, grana are present in chloroplast में, मोनो माइक्रोकॉन्डिया में, गाल्जी बॉडी में या फिर राइबोसोम्स में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ग्रेना पाए जाते हैं तो ग्रेना क्लोरोप्लास्टर में पाए जाते हैं, राइट ऑप्शन फर्स्ट है।
फर्स्ट ऑफ अब है 22 क्वेश्चन में which of the following is not a kind of the epidermis cell. निम्नलिखित में से वह त्वचा कोशिका का प्रचा-, प्रकार नहीं है। निम्नलिखित में से कौन, निम्नलिखित में से कौन बाह्य त्वचा कोशिका का प्र-, प्रकार नहीं है? ट्राइकोम, ट्राइकोम या फिर मूलरोम, गार्ड कोशिका या फिर कॉर्क। राइट ऑप्शन है गार्ड कोशिका, राइट ऑप्शन थर्ड। मतलब वह कोशिका, मतलब बाहरी वाली कोशिका किसे कहते हैं? उसे कहते हैं गार्ड। मतलब बाहर कौन बैठा रहता है? गार्ड। तो इस प्रकार आप लोगों को याद रखना है, बाहर कोशिका का प्रकार नहीं है तो वह गार्ड कोशिका, राइट ऑप्शन थर्ड है। क्वेश्चन नंबर 23 की तरफ चलते हैं। इसलिए हम जल्दी जल्दी करा रहे हैं, थोड़े हमारे गले में तकलीफ हो रही है, आप लोग समझ सकते हैं, बहुत देर से हम बराबर बोल रहे हैं ना, इस वजह से तो एडजस्ट कर लेना। मैं इसलिए जल्दी जल्दी बोल रहा हूँ, पता नहीं क्या प्रॉब्लम सी हो रही है हमारे गले में, इसलिए। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 23 की तरफ। Mushroom, mushroom is the edible, mushroom is the edible. Mushroom एक खाद्य है जो निम्न से संबंधित है, शैवाल, कवक, ब्रायोफाइटा या फिर टेरिडोफाइटा। राइट ऑप्शन बी है कवक, मतलब जिसे कहते हैं fungi. 24 question very very important question है। Plasmid are fund is, plasmid are fund आज प्लाज्मिड निम्न में पाया जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है 20, जो कि 2019 में 100% आया था ये क्वेश्चन। इस बार भी आने का मुझे पूरा पूरा चांस है। प्लाज्मिड निम्न में पाया जाता है, कवक में, बैक्टीरिया, शैवाल या फिर लाइकेन में। तो हमेशा प्लाज्मिड पाया जाता है, वो पाया जाता है बैक्टीरिया में। राइट ऑप्शन है second. Question number 25, the most abu-, abundant organ compound is earth is. पृथ्वी पर सबसे प्रचुर मात्रा में कार्बनिक यौगिक है। कार्बनिक यौगिक पृथ्वी में प्रचुर मात्रा मतलब सबसे ज़्यादा में कौन सा म-, सबसे ज़्यादा प्रचुर मात्रा में कौन सा कार्बनिक यौगिक है? विटामिन, प्रोटीन, लिपिड या फिर सेल्यूलोज। राइट ऑप्शन होगा वो होगा सेल्यूलोज। अब आ गए जूलॉजी के क्वेश्चन। ये हमने आपको 25 क्वेश्चन बॉटनी के क्वेश्चंस कंप्लीट करवा दिए, 25 क्वेश्चन। तो वीडियो कैसी लगी? अगर आप लोगों के बहुत सारे क्वेश्चन ये पूछ रहे हैं कि सर ये तो पिछले बी एच यू का पेपर है, तो हाँ हम, हम आपको बताना चाहते हैं ये बी एच यू का ही पेपर हम आपको सॉल्व करवा रहे हैं, क्योंकि मुझे लगता है कि 2020 एंट्रेंस एग्जाम बीएससी nursing या पैरामेडिकल या फार्मेसी का एग्जाम बाहर कहीं नहीं आते हैं क्वेश्चन, क्वेश्चन इधर ही उधर घूम के आते हैं। तो आप लोग बिल्कुल शंका मत करें और गलत कमेंट बिल्कुल मत करें। अगर अच्छा लगे तो वीडियो पे लाइक करें, बिल्कुल अच्छा ना लगे तो डिसलाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें पहली बार हो तो। नेक्स्ट वीडियो में हम आपको जूलॉजी के क्वेश्चन सॉल्व करवाएंगे। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। तो thanks for watching, please subscribe my YouTube channel, thank you. मिलते हैं किसी अच्छी वीडियो में।